तो गाईज आज है संड़े और आपके लिए मिलाए हो संड़े फैक्स सीरीज के एक नए एपिसोड जहाँ पे मैं आपके साथ चार अन्नोन और वैलिवल फैक्स शियर करूंगा जो कि आपके दिमाग को ना हिला कर रख देगा तो बिना दिरी किये आईए इस एपिसोड को श जहादा अच्छे लगते होगी और वो सबको लगती है कुछ बॉलर्स होते जो कि स्विंग बॉलिंग करते कुछ बॉलर्स होते जो कि फास्ट बॉलिंग करते और फिर आता है डेल स्टेन जो कि दोनों करते उनके ऐसी स्मूद बॉलिंग मैंने आज तक देखी नहीं है और और इसी के लिए उन्हें एक ट्रिब्यूट देने के लिए मैं ये Sunday Facts सीरीज लाया हूँ जहाँ पर मैं चार फैक्ट सेयर कने वाला हूँ डेल स्टेन के बाड़े में तो बिना देरी किये आई ये Sunday Facts सीरीज को शुरू करते हैं अब पहला Facts हो ए कि क्या आपको पता है डेल स्टेन अपना ODI डेब्यू South Africa के लिए नहीं किया था उन्होंने अपना ODI डेब्यू South Africa 11 के लिए किया था देखिए एक डिफरेंस होते है South Africa टीम और South Africa 11 के बीच South Africa team जो कि international team आप देखते हो South Africa 11 एक अलग team होती है तो उन्होंने अपना ODI debut South Africa के team के लिए नहीं बलकि South Africa 11 के लिए किया था और पहली चीज तो यह है कि उन्होंने South Africa 11 के लिए डेबू किया यह मतलब कह सकते है demotivating था Second जो चीज है कि एक 3 match की series जो कि खेली गई थी Asia 11 और South Africa 11 के बीच उसमें उन्होंने सिर्फ 2 wickets लिए थे मतलब इस 3 match की series में सिर्फ 2 wickets तो यह demotivating और जादा था पहले आप South Africa 11 के लिए मतलब डेबू करते हो और फिर सिर्फ 2 wickets लेते हो एक 3 match की ODI एक series में तो दोनों चीज बहुती जादा demotivating होती है लेकिन फिर भे उन्होंने उस demotivating phase को cross किया और 4 महीने बाद ही in 2005 उन्होंने South Africa के लिए डेबू किया और उसके बाद जो हुआ वो एक history है तो दूसरा factor हो है कि क्या आपको पता है Dale Stain एक movie का भी हिस्सा बन चुक है जी हाँ Dale Stain एक movie का भी हिस्सा बन चुक है 2014 में release की हुई film blended का हिस्सा बन चुक है Dale Stain तो इस movie में जादा lumber role था नहीं उन्होंने actually अपने उपर ही एक cameo role किया था cameo मतलब एक छोटा सा part किया था उस movie में आप अगर उस movie को देखेंगे मैंने देखा है वो बस एक छोटा सा part था लेकिन काफी exciting पाड़ता तो आप जादा क्रिकेटर्स देखोगे नहीं मूवी में हिस्सा लेती हुए लेकिन Dale Stain हिस्सा बन चुक है blended movie का तो आप उस movie को देख सकते हो जो तीसा factor हुए कि क्या आपको बता है Dale Stain के कई साड़े निकनेमस है एक जो निकनेम काफी जादा famous है वो है Stain Gun लेकिन इसके अलावा भी दो ऐसे निकनेमस है जो कि बहुत सा है लोग को नहीं पता उसमें से एक है Stain Remover और दूसरा है फाला बोडवा एक्सप्रेस तो ये दो निकनेमस मतलब बहुत से लोग को नहीं पता Stain Remover और फाला बोडवा एक्सप्रेस लेकिन आपको अभी ये निकनेमस पता है अब जो चौता factor वो कमाल का factor और ये दिखाता है कि किस तरह के बॉलर रहा चुक है डेस्टेन और वो है कि डेस्टेन नमबर वन टेस्ट रैंकिंग होल्ड की थी फ्रम 2008 तो 2014 यानि छे साल वो नमबर वन पे थे इन टेस्ट रैंकिंग्स जो कि मतलब बहुती मतलब विश्वास ही नहीं होता छे साल नमबर वन टेस्ट रैंकिंग्स में रहना कमाल की बात होती है जो कि मतलब मैं तो अभी विश्वास नहीं कर पाड़ा तो ये थे चार फैक्स डेस्टेन के बाड़े में मुझे अभी विश्वास नहीं होड़ा कि उन्होंने रिटार में ले लिया क्योंकि देखिये है उनके करियर में इंजरी बहुत आई है 2020 में जब उन्होंने आर्सीव के लिए खेला तो उनके बालिंग में वो धान नजर नहीं आई और मतलब इंजरी रही है बहुत ही जादा 2015 के बाद और एज भी अच्छी काशी हो गई है तो रिटार्मेंट वो ले सकते है एकसेप्टेड है लेकिन ऐस फैन यह मतलब दुख होता ही है मैं तो उनके बालिंग और भी जादा देखना चाहता था काफी स्मूध बालिंग है उनका स्मूध एक्शन मतलब बहुत ही कमाल का लगता है तो आपको क्या लगता है डेस्टेन के बारे में आप मुझे डियम करके बता सकते है इंस्टेग्राम है फेस्बुक पे अड़ दिले क्रिकेट पर आप समूध लगत होगी और एक अमेजिंग पॉड़कास एपिसोड में क्योंकि दिल में क्रिकेट इसलिए दिले क्रिकेट धन्यवाद